दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि vivo नए नए टेक्नोलॉजी की एक्सपेरिमेंट करता रहता है और ये कई दिनों से बात चल रही थी कि vivo एक इंटीग्रेटेड Flying Camera Phone का लॉन्च करने वाला है। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक vivo एक ऐसे smartphone कैमरा पे काम कर रहा है जिसकी कैमरा की कैपेबिलिटी ड्रोन के जैसी होगी, जिसका मतलब यह है कि उसका कैमरा फोन से डिटैच हो जाएगा और हवा में उड़ने लगेगा और एरियल इमेजेस और वीडियोस शूट करना शुरू कर देगा। खबर के मुताबिक यह भी कहा जा रहा है कि vivo जल्द ही इस टेक्नोलॉजी को पेटेंट कर देगा। vivo का Flying Camera Phone इंटरनेट पे काफी पॉपुलर हो रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि लोग इस फोन का काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अब फोन हमारे खाली फोन नहीं रह जाएंगे इस फोन के रिलीज के बाद। अब तो ये फ्लाइंग कैमरा जब आ जाएगा तो ये काफी धूम मचाने जैसा लगता है। इस Vivo flying camera phone की Price India में क्या हो सकती है ये भी इंटरनेट पे घूमने लगा है। तो अगर आप इस फोन को लेने का सोच रहे हो, वैसे ये ऑफिशियल इंफॉर्मेशन तो नहीं है, लेकिन इंटरनेट पे जो बातें चल रही है आइए जानते हैं। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ये हमें इंडिया में कब तक मिल सकता है। वो है 28 दिसंबर 2022 तक ये फोन लॉन्च होने का बात चल रहा है। इस फोन में काफी आउटस्टैंडिंग Specification देखने को मिल सकता है, जैसे कि इसका जो डिजाइन होगा काफी एलिगेंट होगा, काफी डिजाइनफुल होगा। इस पे जो हमें डिस्प्ले देखने को मिल सकता है वो है काफी बड़ा स्क्रीन मिलेगा जो होगा 6.9 इंच तक का, और वो होगा सुपर एमोलेड कैपेसिटिव स्क्रीन जो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 7 से प्रोटेक्टेड होगा, जिसकी वजह से डिस्प्ले सेफ रहेगा और स्क्रैचेस नहीं होगा और छोटे मोटे ड्रॉप्स वो झेल जाएगा। जैसा कि हम जानते हैं कि vivo हमेशा कुछ ना कुछ बेटर करता है, तो इसमें स्टोरेज जो हमें देखने को मिल सकता है वो है दो सौ छप्पन जीबी का, या तो फिर दूसरा वेरिएंट में अगर हम पकड़ते हैं तो ये मिल सकता है पाँच सौ बारह जीबी का। और इसके अंदर रैम जो हमें देखने को मिल सकता है वो है बारह जीबी और इसका जो एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम होगा वो एंड्रॉयड 12 हो सकता है। अब बात कर लेते हैं इसमें प्रोसेसर क्या हो सकता है। इस Vivo flying camera phone में हो सकता है कि इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन प्रोसेसर देखने को मिले जो काफी पावरफुल है, और इसमें हमें चार फंटास्टिक कलर ऑप्शन देखने को मिल सकता है, जो हो सकता है polish blue, black, mocha brown and pink gold. इस फोन में हमें काफी पावरफुल बैटरी देखने को मिल सकता है जो होगा ली पॉलीमर का 6900 मिली एम्पियर का, जिसे हम निकाल नहीं पाएंगे। और इसमें हमें 55 वाट का फास्ट चार्जिंग ऑप्शन भी देखने को मिल सकता है।
इस वीवो फ्लैगशिप में हमें क्वाड कैमरा, फोटोग्राफी एक्सपीरियंस को बेटर करने के लिए हमें इस फोन में 200 मेगापिक्सल का ड्रोन कैमरा मिल सकता है और इसके साथ साथ हमें 32 megapixel plus 16 megapixel plus 5 megapixel back camera हमें देखने को मिल सकता है और इसके साथ साथ हमें 64 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल सकता है जो फ्लैश लाइट के साथ हो सकता है। ये वीवो का flying camera phone dual SIM के साथ आएगा ऐसा कहा जा रहा है और इसमें हमें दोनों सिम जीएसएम, 5G वगैरह सपोर्ट आराम से कर सकता है। Price की बात करें तो वैसे तो ऑफिशियल अनाउंसमेंट ऐसे कुछ है नहीं, लेकिन जैसा कि खबर नेट पे चल रही है, इस vivo flying camera phone की Price India में अप्रॉक्सीमेटली 1170 डॉलर के आसपास हो सकता है, जो तकरीबन 85,000 के आसपास होता है। सेंसर में हमें फिंगरप्रिंट के साथ साथ फेस आईडी देखने को मिल सकता है। वायरलेस चार्जिंग सपोर्टेड मिल सकता है हमें। यूएसबी 4.0 देखने को मिल सकता है इसमें। और साउंड की बात करूं तो इसमें लाउड स्पीकर भी देखने को मिल सकता है। ऑडियो जैक की बात करूं तो इसमें 5 एम एम जैक हमें देखने को मिल सकता है। दोस्तों अब हमारा फोन खाली फोन नहीं रह गया, लेकिन अब जो खबर मिल रही है दोस्तों या नेट पे जो खबर चल रही है उसके हिसाब से अगर ये सक्सेस हो गया तो काफी हमें एक चेंज फोन की दुनिया में देखने को मिल सकता है, जो Flying Camera Phone के नाम से जाना जा रहा है। इंटरनेट पे काफी दिनों से यह बात चल रही थी कि वीवो एक ऐसा smartphone लॉन्च करने जा रहा है जिसमें हमें Flying Camera देखने को मिल सकता है जो ड्रोन की तरह हो देखने में होगा, लेकिन ये अब इम्पॉसिबल जैसा नहीं लग रहा है। मे बी बहुत जल्दी वीवो इस फोन को लॉन्च कर सकता है। तो इस तरह से वीवो का Flying drone camera देखने में दिख सकता है। इस तरह से ये उड़ेगा और फोटो वगैरह और वीडियोस वगैरह शूट कर सकता है। अब ये सारी इंफॉर्मेशन में कितनी सच्चाई है ये तो पता नहीं, लेकिन जिस हिसाब से इंफॉर्मेशन फ्लोट हो रहा है इंटरनेट पे, ऐसा लगता है कि बहुत जल्द ही इस टाइप की टेक्नोलॉजी मार्केट में आ सकती है। आपकी क्या राय है इस smartphone के बारे में कमेंट में जरूर बताना और ये टेक्नोलॉजी कैसी लगी आपको वो भी जरूर कमेंट करना। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना और चैनल पर नए आए तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना। Thank you.